कि सवाल नम्मर दो में कथा आकरती 8.13 में सबसे पहले में आकरती 8.13 बना लेते हैं यह 12 सेंट्रीमिटर दिया हुआ है और यह 13 सेंट्रीमिटर और यह क्यू है यह 19 डिग्री और आर पी यह आकरती 8.13 है जिसमें कहे रहा है 10P-4R का मान गयात किजिए सवाल बनाने स्पर लेम लिखेंगे दिया हुआ है आकरती 8.13 में पी क्यू बाड़ा सेंट्रीमिटर तथा पी आर तेरा सेंट्रीमिटर और क्यू आर वाट और सवाल में कहे रहा है 10P-4R का वेल्यू निकालना है यह हमें फाइंड करना है सबसे पहले सवाल में पिर भूज दिया हुआ है और इसमें दो भूजा दिया हुआ है इसका हमें हर हालत तिसरा भूजा ग्याद करना होगा उसके बाद इस पर हम आएंगे इसका तिसरा भूजा ग्याद करने के लिए हमें पाइथागोरस पर में लिखेंगे पाइथागोरस सबसे लंबी भूजा का हुआ है यानि पी आर का स्क्वाइर बड़ाबर PQ का स्क्वाइर पलस QR का स्क्वाइर तो PR का value में दिया हुआ है 13 cm इसका whole square बड़ाबर P और Q का स्क्वाइर दिया हुआ है 12 cm पलस QR का स्क्वाइर हमें पता नहीं है इसके हमें निकलना है तो तेरे का स्क्वाइर होता है 179 बराबर 12 का स्क्वाइर होता है 144 पलस qr का स्क्वाइर में फाइंड करना है तो चलिए संख्या को संख्या के तरफ कर लेते 149 माइनस यह इधर आएगा माइनस हो जाएगा 144 बराबर qr का होली स्क्वाइर तो नौ में चार जाएगा पॉंच छो में चार जाएगा दो एक में काया कटन कुट्टी याने 25 वर और qr स्क्वाइर हटेगा तिधर क्या आजाएगा रोट इसलिए qr बाबर पॉंच सेंटेमिटर तो अधार का वेलू निकल गया पॉंच सेंटेमिटर अब तिर्भूज के तिनों भुजाओं कामा निकल चुका है अब कितना भी सवाल दे देगो हम निकाल लेंगे तो qr का वेलू कितना निकल गया पॉंच सेंटेमिटर अब 10p और qr एंगल अलग अलग है यह बात इसमें ध्यान देना हुआ कि एंगल अलग अलग है तो तिर्भूज में आधार और परपेंडिकुलर चंज होगा कि सबसे पहले हम 10p के लिए अगर पी को हम बैस मानते हैं एंगल तो यह अगर इसको में एंगल यह मानते हैं तो यह ज़स्ट यह बगल वाली जो भुजा होती यह अधार हो जाएगा और इसके ज़स्ट रामने वाली बुजा क्या हो जाएगा लंब और ये कर्म ऐसा ही रहेगा सबसे पहले 10P का क्या होता है फर्मूला 10 ठीटा में यहां देखते हैं 10 ठीटा बड़ा होता है लंब बटर अधार तो लंब बटर अधार दे देंगे अधार मैनस है मैनस दे देंगे अब देखना है कॉट आर अगर हम आर को एंगल मानते हैं अगर हम इसे इसे हम एंगल मानते हैं मान ले जाएक इस बना लेता है इसे यह 13 सेंट्रीमिटर है 12 और यह 5 सेंट्रीमिटर है अगर इसको हम मानते हैं कि यह अधार होगा यह लेकिन लंब हो जाएगा क्या होगा यह अधार यहां पर इसको एंगल मान लेते हैं तो यह अधार होगा और यह लंब होगा तो कोट का क्या फरूला होता है कोट ठीटावर होता है अधार बटर लंब कोट का क्या होता है अधार बटर लंब लिख दें अब लंब कितना है 10p वाले में 10p वाले में लंब है 5 संटिम्टर तो लिखेंगे 5 संटिम्टर बटर अधार कितना इसमें 12 संटिम्टर अब 10-4 वाले में अधार बटर लंब है तो आधार कितना है 5 संटिम्टर बटर लंब कितना है 12 संटिम्टर वस्थ यह यह केंसेल हो जाएगा बराबर के आजाएगा हमरा 0 में कि सवाल में कुछ नेता सिर्फ और सिर्फ एंगल का जैंग मानते हैं तो इस Schnake सब्सक्राइब इस बात कि इसमें ध्यां दे ना होता है तो चलिए आर्ग तीन में तीन को बनाते हैं